दोस्तों, आज के वीडियो में हम चर्चा करेंगे पांच ऐसी बड़ी गलतियां जो ज्यादातर इन्वेस्टर share market में करते हैं और इन्हीं गलतियों के कारण दोस्तों कई सारे इन्वेस्टर share market में अपने कैपिटल को भी गंवा देते हैं। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम इन पांच गलतियों के बारे में डिटेल में जानकारी प्राप्त करेंगे। दोस्तों, बहुत ही कॉमन गलतियां हैं, आप भी शायद इनमें से कोई गलती कर रहे होंगे, तो इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा। और दोस्तों, मैं यही अनुरोध करूंगा आप सभी से कि आप इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा नए इन्वेस्टर तक शेयर कीजिए। पिछले तकरीबन दो साल के अंदर तकरीबन दो करोड़ नए इन्वेस्टर share market में आए हैं जो मार्केट का बहुत ज़्यादा अनुभव नहीं रखते हैं। और दोस्तों, ये दो करोड़ इन्वेस्टर इनमें से कोई ना कोई गलती तो ज़रूर करेगा और वहां पे अगर वो गलती करके अपने पैसे गंवा देगा तो वो फिर मार्केट में कभी नहीं आएगा। तो दोस्तों, अगर आपके जान पहचान में कोई ऐसे आपके मित्र हों, परिवार में कोई व्यक्ति हो जो share market में अभी-अभी अपना निवेश शुरू कर रहे हैं, तो मैं यही अनुरोध करूंगा कि इस वीडियो को आप अंत तक जरूर शेयर कीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टर share market से वेल्थ बनाए और सभी की वेल्थ बने, यही हमारा उद्देश्य है। तो इस वीडियो को आप मैक्सिमम इन्वेस्टर तक शेयर कीजिएगा और इसके साथ-साथ कमेंट में आप हमें बताइएगा कि आपने इस वीडियो से क्या सीखा। तो दोस्तों, सबसे पहली और सबसे कॉमन मिस्टेक तो ज्यादातर नए इन्वेस्टर करते हैं वो है शेयर को बाइंग प्राइस के हिसाब से जज करना। दोस्तों, आप किसी शेयर को उस शेयर के भाव के हिसाब से जज नहीं कर सकते हैं। दस रुपए की कंपनी, सौ रुपए की कंपनी, हजार रुपए की कंपनी, ऐसे किसी भी कंपनी को जज नहीं किया जाता है। कंपनी के बिजनेस को आपको देखना है। दोस्तों, यस बैंक एक बैंक है जिसके शेयर का भाव है चौदह रुपए का और कोटक महिंद्रा बैंक है जिसके शेयर का भाव है अठारह सौ रुपए का। और दोस्तों, आज की डेट में भी अगर आप यस बैंक और कोटक महिंद्रा बैंक में यहां से निवेश करेंगे तो पांच साल के बाद आपको कोटक महिंद्रा बैंक ज्यादा रिटर्न बना के दे सकता है, क्योंकि कोटक महिंद्रा बैंक की बैलेंस शीट बहुत ही स्ट्रांग है, कंपनी का बिजनेस मॉडल भी बहुत ही स्ट्रांग है। तो दोस्तों, ये जरूरी नहीं है कि चौदह रुपए का शेयर आपको ज्यादा रिटर्न बना के देगा और अठारह सौ रुपए का शेयर आपको कम रिटर्न बना के देगा। आपको कभी भी कंपनी के शेयर को उसके प्राइस से नहीं जज करना है। आपको क्या देखना है, बिजनेस देखना है, market cap to sales ratio कितना है कंपनी का, प्रमोटर की होल्डिंग क्या है, कंपनी का प्रॉफिट मार्जिन क्या है, इसके साथ साथ दूसरे भी कई सारे फाइनेंशियल पैरामीटर है। शेयर का प्राइस आपको कुछ भी नहीं बताता है, आपको दूसरे सारे फाइनेंशियल पैरामीटर को देख के ही कंपनी में अपना निवेश करना है। तो दोस्तों, ये पहली गलती है ज्यादातर नए इन्वेस्टर करते हैं। हमें भी डेली कई सारे मैसेज आते हैं, दस रुपए का मल्टी बैगर शेयर दे दीजिए, बीस रुपए का शेयर दे दीजिए। अगर हम पांच हजार रुपए की कंपनी रिकमेंड करेंगे तो कई सारे इन्वेस्टर वहां पे निवेश ही नहीं करेंगे। तो दोस्तों, आपको कभी भी शेयर के प्राइस को देख के अपना निवेश नहीं करना है। यहाँ पे दस रुपये की कंपनी भी अच्छी हो सकती है, ये हम नहीं कह रहे हैं कि दस रुपये की कंपनी खराब होगी, बट आपको शेयर का प्राइस नहीं देखना है, आपको कंपनी का बिजनेस देखना है और वैल्यूएशन देखना है और उसके बाद अपना निवेश का डिसीजन लेना है। तो ये गलती आप मत दोहराइएगा यहाँ से। दूसरी गलती दोस्तों जो ज़्यादातर इन्वेस्टर करते हैं वो है हाई कॉन्सेंट्रेशन। दोस्तों इतना कॉन्फिडेंस भी नहीं होना चाहिए कि आप एक दो शेयर में ही अपने पूरे के पूरे लाइफ टाइम के कैपिटल को लगा दे। कई सारे हमको हमारे पास ऐसे भी क्वेरी आते हैं जहां पे इन्वेस्टर ने अपने पूरे के पूरे लाइफ टाइम की सेविंग एक कंपनी में लगा दी और वही कंपनी डूब गई तो उनका पूरा का पूरा कैपिटल भी वहां पे डूब गया। दोस्तों क्रिकेट टीम में ग्यारह प्लेयर होते हैं, वैसे ही आपके पोर्टफोलियो के अंदर भी मल्टीपल कंपनियां होनी जरूरी है, अलग-अलग सेक्टर की मल्टीपल कंपनियां, क्योंकि दोस्तों मार्केट में साइकिल चलती है और सेक्टर में भी साइकिल चलती है, तो वहां पे कभी कोई सेक्टर नहीं चलेगा, दूसरा सेक्टर चलेगा। और पॉसिबल है कि आपका एक दो कंपनी का शेयर जहां पे आपने निवेश किया है वहां पे कंपनी का बिजनेस भी डूब जाए तो वो कंपनी भी नीचे जा सकती है। तो अगर आपने अलग-अलग कंपनी में निवेश किया होगा, एक पंद्रह बीस तीस कंपनी के पोर्टफोलियो में अगर आपने अपना निवेश किया होगा तो वहां पे सिंगल शेयर का रिस्क आपका कम हो जाता है। तो आपको कभी भी अपना सारा कैपिटल किसी भी एक दो कंपनी में नहीं लगाना है, कितना भी कॉन्फिडेंस हो आपको वहां पे आपको अपना सारा कैपिटल नहीं लगाना है, अनलेस आप उस कंपनी के मालिक है, अदरवाइज आपको एक कंपनी में अपना पूरा का पूरा कैपिटल नहीं लगाना है। ये बात आप ध्यान में रखिएगा। तो ये गलती भी कई सारे इन्वेस्टर करते हैं कि पूरा का पूरा पैसा एक ही कंपनी में लगा दिया, दो कंपनी में लगा दिया, दोस्त ने बता दिया कि ये शेयर पचास परसेंट बढ़ जाएगा तो वहां पे सारे पैसे लगा दिए। दोस्तों मार्केट में आपको डाइवर्सिफाई पोर्टफोलियो में ही निवेश करना है और डाइवर्सिफाई पोर्टफोलियो में ही आपको लंबे अवधि में सस्टेनेबल रिटर्न मिलेगा। दोस्तों रिस्क एडजस्टेड रिटर्न ये आपको देखना है। एक कंपनी में रिस्क आपका बढ़ जाता है, मे बी आपको रिटर्न भी मिल जाएगा वहां पे, वहां पे आपने सिंगल कॉन्सेंट्रेशन रिस्क लिया तो आपको अपने रिस्क को डाइवर्सिफाई करना है अलग-अलग कंपनी में, ताकि आपको लंबे अवधि में एक स्टेबल रिटर्न मिल पाए। तो दोस्तों ये दूसरी गलती है जिसको आपको अपने जहन में रखना है। तीसरी गलती दोस्तों जो कई सारे इन्वेस्टर करते हैं वो है सोशल मीडिया। करंटली तो ये बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड में आ चुका है, इसके ऊपर भी हम कुछ ही समय में एक डिटेल में वीडियो भी लेके आने वाले हैं। दोस्तों news media, business channel short term event पे बहुत ही ज़्यादा फोकस करते हैं। दोस्तों रिसेंटली ही एक महीने पहले के अगर आप न्यूज़ के आर्टिकल देख लीजिए, रिसेशन की बात हो रही थी जब निफ्टी पंद्रह हज़ार पे था, वहाँ पे कई सारे न्यूज़ मीडिया बारह हज़ार की भी बात कर रहे थे। आज निफ्टी वहाँ से सत्रह हज़ार पे आ चुका है। तो दोस्तों जो ये न्यूज़ मीडिया होते हैं वो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर के लिए ही न्यूज़ दिखाते हैं। अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो आपको कंपनी के बिजनेस को देखना है, कितना सस्टेनेबल बिजनेस है, उस पर आपको फोकस करना है, ना कि करंट इवेंट पे। इसके साथ साथ दोस्तों सोशल मीडिया, टेलीग्राम में भी कई सारे ऐसे चैनल चल रहे हैं जो फेक एडवाइस देते रहते हैं। तो आपको अपना निवेश का डिसीजन इन सारे न्यूज़ मीडिया, सोशल मीडिया के आधार पे नहीं करना है, आपको अपना एनालिसिस करना है। अगर आपको कंपनी का बिजनेस समझ में आता है और आपके रिस्क के हिसाब से वो बिजनेस आपको ठीक लगता है और आपके टाइम फ्रेम के हिसाब से भी वो बिजनेस आपको ठीक लगता है, तभी आपको किसी शेयर में निवेश करना है। कोई ऑनलाइन हमारे चैनल पे भी ले लीजिए या कहीं पे भी आपको कोई रिकमेंडेशन दे दे, उसके बेसिस पे आपको अपना निवेश नहीं करना है। हम भी हमारे हर वीडियो में आपको बताते रहते हैं कि हमारा हर एक वीडियो इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है, उसके बाद का रिस्क आपको करना है। अगर आपको सही लगता है, आपके रिस्क प्रोफाइल में वो शेयर बैठता है, तभी आपको वहां पे अपना निवेश करना है। तो ये बात आप ध्यान में रखिएगा, किसी को भी आप ब्लाइंडली फॉलो मत कीजिए, क्योंकि हर एक इन्वेस्टर यूनिक इन्वेस्टर है और हर एक इन्वेस्टर का रिक्वायरमेंट भी यूनिक है, तो आपका पोर्टफोलियो भी यूनिक ही होना चाहिए। चौथी गलती दोस्तों जो इन्वेस्टर करते हैं वो है अनरियलिस्टिक रिटर्न का एक्सपेक्टेशन। दोस्तों रिटर्न इतना भी आप मत मानिए कि मार्केट में आपको 21 दिन में पैसे डबल हो जाएंगे, और ऐसे रिटर्न की अगर आपको एक्सपेक्टेशन है तो वहां पे आपको डिसअपॉइंटमेंट ही मिलने वाली हो। और ऐसे ही अनरियलिस्टिक रिटर्न का वायदा करके कई सारे फेक स्कैमर भी अगर आप देखें आपके पैसे लूटने के लिए तैयार हैं। दोस्तों कभी भी share market में 100% रिटर्न की गारंटी नहीं होती है, और शॉर्ट टर्म में तो आपको कोई ऐसा व्यक्ति बोले कि वो आपको इतना रिटर्न बना के देगा तो वहां पे आपको बिलीव नहीं करना है। आपका रियलिस्टिक रिटर्न कितना होना चाहिए, तो आपका जो जीडीपी है, भारत का जीडीपी प्लस इन्फ्लेशन है, उसको आप प्लस कीजिए तो वो आपका नॉमिनल जीडीपी है। उतना उससे थोड़ा बहुत ज़्यादा अगर आपको रिटर्न मिल जाए तो उससे आपको खुश होना है। अगर आपका एक्सपेक्टेशन है कि आपको एक महीने में पैसे डबल करने हैं तो दोस्तों ये कसिनो नहीं है, यहाँ पे एक महीने में पैसे में भी डबल हो भी जाए तो एक महीने में पैसे ज़ीरो भी हो सकते हैं। तो आप लॉन्ग टर्म में सस्टेनेबल और रियलिस्टिक रिटर्न लेके चलेंगे तभी आप लंबे अवधि में वेल्थ बना पाएंगे। मे बी एक महीने में आपका एक दो शेयर चल जाएगा, वो कंटिन्यूस आप उसको रिपीट नहीं कर सकते हैं। हर साल हर महीने कोई शेयर डबल नहीं होता रहेगा। कंपनी की भी एक लिमिट होती है, हर महीने कोई कंपनी अपने प्रॉफिट को डबल नहीं कर सकती है, तो सेम वे पे हर महीने कोई शेयर डबल नहीं हो सकता है। तो आपको अपना रिटर्न का जो एक्सपेक्टेशन है उसको कम रखना है। कम एक्सपेक्टेशन रखेंगे ज़्यादा रिटर्न मिलेगा तो अच्छा है, बट आपने अपना एक्सपेक्टेशन ही बहुत ही ऊपर रख दिया और उसके हिसाब से आपने बाकी सारे अपने फाइनेंस को प्लान किया तो वहाँ पे आपको एक बहुत बड़ा डिसअपॉइंट मिल सकता है। तो आप अपना रिटर्न का एक्सपेक्टेशन कम ही रखिए। दोस्तों ये share market है, इसको आप कसिनो मत समझिए। और दोस्तों पांचवी गलती जो इन्वेस्टर करते हैं वो है लॉस बुक नहीं करना। दोस्तों कई सारे कई सारे इन्वेस्टर से हम बात करते हैं, शेयर में फंस गए हैं, हम बोलते हैं लॉस ले लीजिए, तो इन्वेस्टर कहते हैं कि जब भाव आएगा तो वहां पे वो निकलेंगे। दोस्तों कई ऐसे शेयर हैं जिनके भाव जहां पे आपने लिए हैं वो कभी नहीं आएंगे। इसको साइकोलॉजी में कहा जाता है एंकरिंग बायस या संकोच, ये भी इसको कहा जाता है कि जहां पे आपने अपने एक शेयर में पैसे लगाए, अपना टाइम दिया और वहां पे जो आपका कॉल था वो गलत हुआ, तो वहां पे फिर आप अपनी गलती नहीं मानेंगे तो आप क्या सीखेंगे। दोस्तों जब आप अपना शेयर में लॉस बुक नहीं करते हैं, जहां पे आपको गलती हो गई, मे बी शॉर्ट टर्म में नीचे जा सकता है शेयर, अच्छी कंपनी में नीचे जा सकती है, बट आपको पता है कंपनी खराब है, बिजनेस खराब है, बिजनेस डाउन टर्न में है, फिर भी आप अपना लॉस नहीं बुक कर रहे हैं, आप ये उम्मीद में बैठे हैं कि शेयर का भाव ऊपर आएगा, तो पॉसिबल है कि लाइफ टाइम में भी कभी वो शेयर का भाव ऊपर ना आए। रिसेंटली ही कई सारे आईपीओ आए थे जो न्यू एज टेक के आईपीओ जिसे बोलते हैं, जो बहुत ही ऊपर के भाव पे आए थे, वहां से ये शेयर नब्बे अस्सी परसेंट भी नीचे आ चुके हैं और यहाँ से फिर वो भाव आना, आईपीओ का भाव आना बहुत ही मुश्किल है। तो जो इन्वेस्टर ये आशा लेके बैठे हैं कि हमारे भाव आएंगे, तो उनको वहाँ पे डिसअपॉइंट मिलेंगे। दोस्तों यहाँ पे आप लॉस न बुक करके एक दूसरा भी लॉस रहे हैं, जिसे हम कहते हैं मार्केट में अपॉर्चुनिटी लॉस। आपको एक जगह पे लॉस हो गया है और आपको पता भी है कि यहाँ से आगे ऊपर जाने की उम्मीद नहीं है, फिर भी आप वहाँ पे बने रहते हैं क्योंकि आप में वो क्षमता नहीं है लॉस बुक करने की। तो इसके साथ साथ आप उस कैपिटल को दूसरी जगह पे लगा के वहाँ से बेटर रिटर्न बनाने का जो भी एक अपॉर्चुनिटी है उसको भी आप गंवा रहे हैं। तो जब भी आपसे गलती हो मार्केट में दोस्तों, तो उसको मानिए, लॉस बुक कीजिए और उसके बाद आप आगे बढ़िए। दोस्तों कोई भी बड़ा से बड़ा इन्वेस्टर जो मार्केट में है वो हंड्रेड परसेंट किसी भी शेयर में सही नहीं हो सकता है। अगर आप बीस कंपनी में निवेश करते हैं तो मान के चलिए उसमें से दो तीन कंपनियां तो नीचे जाएगी, कुछ कंपनियां तो बंद भी हो जाएगी, तो इसीलिए डाइवर्सिफिकेशन भी ज़रूरी है। तो दोस्तों जब आपकी गलती हो जाए मार्केट में तो आप शेयर में से निकल जाइए, दूसरे शेयर में जाइए, अच्छी कंपनी में निवेश करेंगे तो वहाँ पे आपका चांसेस बढ़ जाता है आपका ग्रोथ आने का, जिसके सामने अगर आप सेम कंपनी में बने रहेंगे तो आपका वहाँ पे चांसेस कम हो जाता है। दोस्तों ये गलती बहुत सारे पुराने इन्वेस्टर भी करते हैं। जब आपका शेयर परफॉर्म नहीं कर रहा है, बिजनेस परफॉर्म नहीं कर रहा है, तो बेटर है कि आप दूसरे बिजनेस में अपना पैसा लगा दीजिए, यहाँ से जितना भी लॉस है उसको आप बुक कर लीजिए। तो दोस्तों ये पांच बड़ी गलती थी जिसके कारण कई सारे इन्वेस्टर अपना share market में लंबी अवधि में वेल्थ नहीं बना पाते हैं। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा उसके बारे में आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों इसके साथ साथ हम आपको बताना चाहेंगे कि हमने हमारा मोबाइल एप्लीकेशन Investment_Mantra का मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च कर दिया है, जिसके अंदर हमने एक डिटेल कोर्स भी आपके लिए तैयार किया है जिसका नाम है एबीसी ऑफ स्टॉक इन्वेस्टिंग। दोस्तों इस वीडियो में जो हमने गलतियां चर्चा की इसके बारे में भी हमने इस कोर्स में बहुत ही डिटेल में चर्चा की है। बीस चैप्टर का हमारा ये कोर्स है। लर्निंग पे ध्यान दीजिए दोस्तों, लर्निंग पे ध्यान दीजिए। ये हमारा तीन घंटे का कोर्स हम सिर्फ आपको थ्री नाइन्टी नाइन के प्राइस में प्रोवाइड कर रहे हैं। तो अगर आप चाहें तो अभी ही हमारा ये एबीसी ऑफ स्टॉक इन्वेस्टिंग का कोर्स अवेल कर सकते हैं। दोस्तों आप लर्निंग पे थोड़ा स्पेंड करेंगे तभी आप लंबी अवधि में बड़ी वेल्थ बना पाएंगे। सिर्फ आप पैसे निवेश करते रहेंगे रैंडम शेयर में तो वहाँ पे आप लंबी अवधि में वेल्थ नहीं बना पाएंगे। मार्केट में कैसे वेल्थ बनती है इसके बारे में अगर आपको समझना है तो हमारा ये कोर्स आप अवेल कर सकते हैं। 399 का कोर्स का प्राइस है और करंटली एक डिस्काउंट भी आपको मिल रहा है। एप्लीकेशन में जाके आपको डिस्काउंट भी अवेल कर सकते हैं। तो लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड की है, आप अभी जाके ही ये कोर्स ज़रूर खरीदिए। इसके साथ साथ अपने दोस्तों के साथ भी आप ये लिंक शेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों आज का हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा उसके बारे में कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा। इसके साथ साथ यही अनुरोध रहेगा कि इस वीडियो को और हमारे इस Investment_Mantra चैनल को शेयर कीजिए। चैनल को आगे बढ़ाने में आप सहायता कीजिए अपने दोस्तों के साथ, परिवारजनों के साथ, दूसरे इन्वेस्टर के साथ। Investment_Mantra चैनल को आप शेयर करना मत भूलिएगा। और अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो यही अनुरोध रहेगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि जब भी नया वीडियो आए आपको नोटिफिकेशन जरूर मिल जाए। Thank you for watching.